ये हमारा घटना चक्र का पर्यावरण की बुक से सारा क्वेश्चन लिया है। तो ये क्वेश्चन मैंने बीपीएससी के लिए assistant public sanitary and waste management exam के फ़र्स्ट पेपर के लिए ये क्वेश्चन लिए हैं। और ये जो घटना चक्री पर्यावरण है हमारी पीपीसी तो बीपीएससी में भी पूरा एकदम हेल्पफुल है। तो हम लोग इसको देख सकते हैं बीपीएससी के लिए, बीपीसीएस के लिए, और हमारा सैनिटरी वाला एग्ज़ाम तो है ही। और इसके सारे क्वेश्चन तैयार करना है, पहले पर्यावरण के कर लेते हैं, फिर साइंस के कर लेते हैं। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन। पिछली अभी वीडियो में मैंने कार्बन चक्र तक क्वेश्चन किए थे, अब कार्बन चक्र से आगे करने वाले हैं। तो अगर समझ में ना आए तो आप कार्बन चक्र पीछे से मैंने एक वीडियो बनाया है पहले से, उसको देख लीजिएगा। तो जो क्वेश्चन मैंने पिछली बार लास्ट क्वेश्चन छोड़ा था उसका एक्सप्लेनेशन यहाँ पे दिया हुआ है, देख लेते हैं। पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बनिक पदार्थों के अपघटन, जीवधारियों द्वारा श्वसन प्रक्रिया से, ज्वालामुखी प्रक्रियाओं से, जीवाश्म ईंधनों के दहन इत्यादि से कार्बन डाइऑक्साइड पहुँचती है। ठीक है, तो अगर पूछे कार्बन चक्र में ऑक्सीजन कैसे कैसे पहुँच जाती है, तो पहली बात होता है कार्बनिक पदार्थों के अपघटन, मतलब ऐसे पदार्थ जिसमें कार्बनिक हो, कार्बन होता है और वो धीरे धीरे क्षय होते हैं, मतलब धीरे धीरे ख़त्म होते हैं, तो उनसे जो कार्बन निकलती है वो हमारे पृथ्वी के कार्बन चक्र में पहुंचती है। फिर दूसरे चीज़ से कैसे पहुंचती है, जीवधारियों द्वारा सांस लेने से, मतलब कि हम लोग सांस लेते हैं तो क्या करते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, तो वो कहाँ पहुँचती है, कार्बन चक्र में। फिर कह रहा है ज्वालामुखी प्रक्रियाओं से, ज्वालामुखी जब फूटता है तो भी कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है जो डायरेक्ट कार्बन चक्र में पहुँचती है। कह रहा है जीवाश्म ईंधनों के दहन से, से पेट्रोल है, ये सब क्या है हमारा जीवाश्म ईंधन है, ज़मीन से निकलते हैं, तो क्या इनको जब जलाते हैं तो भी कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है जो हमारे कार्बन चक्र में पहुँच जाती है। ठीक, तो इस तरीके से कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन चक्र तक पहुँचती है। तो कार्बन चक्र क्या है इसके बारे में लेक्चर बनाएंगे, उसमें डिटेल में सारा पढ़ाएंगे लेक्चर के साथ में। अभी हम लोगों का जो तैयारी चल रहा है वो क्वेश्चन से सिलेबस की तरफ चल रहा है, पहले क्वेश्चन करते चले जाएंगे और जहाँ जहाँ प्रॉब्लम फंसेगी उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, बुक का यूज़ करेंगे। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। कह रहा है स्वपोषित पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा कार्बोहाइड्रेट्स के निर्माण में वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं, ना कि विमोचित करते हैं अथवा जोड़ते हैं। फिर कह रहा है स्वपोषित पौधे कौन से होते हैं, जो सूर्य की रोशनी से अपना भोजन बनाते हैं। बचपन में एक सिक्स क्लास की बुक में पढ़ाया गया, एनसीईआरटी में है कि आ, कुछ पौधे होते हैं जो अपना खाना अपने आप बनाते हैं। अब पौधे खाना तो बनाते नहीं हैं, वो क्या करते हैं, प्रकाश की उपस्थिति में, यानी सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में अपने क्या करते हैं, अपने आप को बढ़ाने के लिए वो अपने भोजन को तैयार करते हैं। ठीक है, क्या उनको लेना है वो सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में लेते हैं। तो उन ऐसे पौधों को क्या कहते हैं, स्वपोषित। और पृथ्वी पर अधिकतर स्वपोषित ही पौधे होते हैं। ठीक है, तो पौधे क्या करते हैं, पेड़ पौधे क्या करते हैं, रात में या दिन में कभी भी क्या करते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं सॉरी ऑक्सीजन देते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं। कुछ पेड़ पौधे इसका अपवाद भी हैं जो कि कार्बन मतलब कार्बन डाइऑक्साइड नहीं लेते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, अधोलिखित में से कौन सा पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को नहीं बढ़ाता है? तो कार्बन डाइऑक्साइड कौन नहीं जोड़ता है कार्बन चक्र में पृथ्वी के? श्वसन, अब पहला देख लेते हैं श्वसन कह रहा है, श्वसन मतलब सांस लेना। तो सांस लेना क्या है, मात्रा को बढ़ाता है। सांस लेते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। तो क्या है, हम लोग कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड को बढ़ाते हैं। दूसरा कह रहा है बी प्रकाश संश्लेषण, यानी पौधों के भोजन बनाने की प्रक्रिया। तो जो पौधे के भोजन बनाने की प्रक्रिया है उसमें ऐसा नहीं होता है, ठीक है। सी कह रहा है जैविक पदार्थों का क्षय। जैविक पदार्थों का क्षय नहीं किसी मतलब कोई जानवर वानवर मर जाता है जब कोई जानवर, तो क्या करता है, धीरे धीरे क्षय होता है, तो जो भी कार्बन होती है वापस पहुँच जाती है पृथ्वी के कार्बन चक्र में। ज्वालामुखी क्रिया के द्वारा भी होता है। तो हमारा सही आंसर है बी प्रकाश संश्लेषण, जो क्या करता है, कार्बनिक डाई सॉरी कार्बन डाइऑक्साइड को नहीं जोड़ता है कार्बन चक्र में या उसके द्वारा नहीं पहुँचती है। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, कह रहा है सौर विकिरण की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है। सौर विकिरण की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका क्या है, सौर विकिरण क्या होता है पहले ये जान लो। तो पहले ऑप्शन क्वेश्चन देख लेते हैं, फिर बताते हैं सौर विकिरण क्या होता है। इसकी महत्वपूर्ण भूमिका है किसमें, कार्बन चक्र में, बी हाइड्रोजन चक्र में, सी जल चक्र में, डी नाइट्रोजन चक्र में। तो इसकी सही है सबसे ज़्यादा भूमिका किसमें है, जल चक्र में। ये देखो पूछा गया, जितना भी क्वेश्चन हम करा रहे हैं सारे पूछे हुए जा चुके हैं। यूपी लोअर में भी आ चुका है, यूपी पीसीएस में भी आ चुका है। तो जितने भी क्वेश्चन कराएँगे सब आए हुए करा रहे हैं, तो जिससे क्या होगा, हम लोग की बेहतर तैयारी होगी। अब देख लेते हैं, कह रहा है कि जल चक्र में सौर विकिरण की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है। सौर विकिरण जल चक्र को चालित करता है और जल का वाष्पीकरण करता है, ठीक है। अब सौर विकिरण क्या है देखो बता रहा है, सौर विकिरण द्वारा पृथ्वी का जल सॉरी बर्फ का जल में द्रवीकरण होता है। सौर विकिरण क्या होता है, बर्फ के पानी का क्या होता है, बर्फ का जो बर्फ जमा हुआ होता है पानी में बदल जाता है, ठीक है। जल चक्र हाइड्रोस्फीयर में जल की विभिन्न गतिविधियों को दर्शाता है। जल चक्र में क्या करता है, पृथ्वी का जल चक्र होता है, पानी मतलब बरसना पृथ्वी पे, बरस के वापस बादल में चला जाना, तो इसकी विभिन्न गतिविधियों को दर्शाता है। कौन दर्शाता है, सौर विकिरण। आगे चलते हैं, कह रहा है वर्षा की मात्रा निर्भर करती है। वर्षा की मात्रा किस पर निर्भर करती है, ए हवा के दबाव पर, बी वायुमंडल में नमी पर, सी जल चक्र पर, डी तापक्रम पर।
मतलब वर्षा कितनी ज़्यादा होगी ये किस पर निर्भर करता है? ये है ऑप्शन नंबर हमारा बी से वायुमंडल में नमी पर। जैसे जैसे वायुमंडल में नमी होगी वैसी वैसी हमारे यहाँ पे वर्षा होगी। तो इस एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। कह रहा है वायुमंडल में नमी वर्षा की मात्रा का निर्धारण करती है। सभी प्रकार की वर्षा की मात्रा यथा बूंदाबांदी, वर्षा, बर्फबारी इत्यादि वायुमंडल में नमी की मात्रा में बढ़ोतरी से बढ़ जाती है। यानी जितना ज़्यादा हमारा मौसम में नमी होगी उतना क्या होगा, बारिश ज़्यादा होगी।